Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. साल 2003 की HIT फिल्म जिसे देख रो पड़ी थी ऑडियंस, डायरेक्टर का दावा आज 1000 करोड़ का बिजनेस करती मूवी। साल 2003 में रिलीज हुई कल हो ना हो sharukh khan की पॉपुलर फिल्मों में से एक है। सैफ अली खान और प्रीति जिंटा भी फिल्म का हिस्सा रहे थे। मशहूर फिल्म मेकर निखिल आडवाणी के डायरेक्शन में बनी फिल्म की कहानी ने लोगों के दिलों को छू लिया था और आज भी लोग इस मूवी की चर्चा करते हैं। हाल ही में निखिल आडवाणी ने दावा किया है कि अगर कल हो ना हो आज के टाइम में रिलीज होती तो बॉक्स ऑफिस पर आसानी से 1000 करोड़ की कमाई कर लेती। निखिल आडवाणी कल हो ना हो के बजट को लेकर बात की है उन्होंने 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 कहा है कि पहले हम कल हो ना हो जैसी फिल्म बना सकते थे और कोई इस बात की परवाह नहीं करता था कि इसे कितने में बनाया गया और ये कैसा परफॉर्म करेगी। इसे 32 करोड़ में बनाया गया था। अगर आज की महंगाई के हिसाब से देखें तो इसकी कमाई 1000 करोड़ रुपए से ज़्यादा की होती। निखिल आडवाणी ने आगे बताया कि कैसे सालों बाद भी कल हो ना हो की तारीफ होती है। उन्होंने याद किया कि लोग आज भी फिल्म में sharukh khan की आइकॉनिक चैन, रानी की मिनी स्कर्ट और उनके किरदार की किरदार के मौत के भावुक पल को याद करते हैं। डायरेक्टर ने कहा कि उनके लिए असली ब्लॉकबस्टर फिल्म वही है जिसकी 10 सालों बाद भी बात हो रही है। क्या है फिल्म की कहानी, चलिए आपको बताते हैं। कल हो ना हो फिल्म की कहानी में नैना के इर्द गिर्द घूमती है। नैना का रोल यहाँ पे प्रीति जिंटा निभा रही है, जिसकी जिंदगी तब बदल तब बदल जाती है जब वह अपने चुलबुले पड़ोसी अमन से मिलती है। अमन का रोल यहाँ पर sharukh khan निभा रहे हैं। दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं, लेकिन अमन उनसे अपने प्यार का इजहार नहीं करता है। अमन के अतीत में अतीत के बारे में जानने के बाद नैना अपने सबसे अच्छे दोस्त रोहित से शादी कर लेती है। रोहित का रोल यहाँ पे सैफ अली खान निभा रहे हैं। sharukh khan, प्रीति जिंटा और सैफ अली खान की फिल्म कल हो ना हो ने देश भर में 38 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। वहीं दुनिया भर की बात करें तो वहीं दुनिया भर में फिल्म की टोटल कमाई इक्यासी दशमलव पचानवे करोड़ रुपए हुई थी। बॉक्स ऑफिस पर कल हो ना हो हिट साबित हुई थी। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.